अच्छा जी तो मॉड्यूल वन की जो फाइनल क्लास है, वो है हमारी सबसे ज़रूरी टॉपिक जिसके ऊपर I am pretty sure बहुत सारे लोगों का दिमाग अटका हुआ होगा, और वो है Monetization. आप सोच रहे होंगे कि यार इतनी सारी इसने बातें करी थी, पैसा पैसा पैसा, और इसने किन चीज़ों के अंदर लगा दिया, पैसों की बात कब करेगा? भाई पैसों की बात हम अब करेंगे। यूट्यूब की Monetization का बेसिकली हिसाब ये है कि यूट्यूब के ऊपर आप दो तरीके से पैसे कमा सकते हैं। पहली चीज़ ये होती है कि यूट्यूब आपको खुद पैसे देता है which is the YouTube partner program और उसकी एलिजिबिलिटी का हिसाब ये है कि जब आप कोई भी वीडियो लगाते हैं, जब आप नया चैनल बनाते हैं तो आप समझ लें बिल्कुल कोरा कागज़ है। यूट्यूब एकदम से आपको पैसे देना स्टार्ट नहीं करेगा। यूट्यूब आपको पहले टेस्ट करेगा। यूट्यूब बोलेगा कि भाई ठीक है, ये आपको यहाँ से यहाँ तक भागना है। जब हम देखेंगे कि आप यहाँ से यहाँ तक भाग सकते हैं तो हम बोलेंगे कि ठीक है, ये बंदा और भी आगे भाग सकता है, तो हम आपको अपना पार्टनर बनाएंगे। तो बेसिकली यूट्यूब ने एक लिमिटेशन लगा दी है कि Monetization की एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए आपके हज़ार सब्सक्राइबर्स होने चाहिए और चार हज़ार वॉच आवर्स होने चाहिए। यानी कि आपका जो कंटेंट है टोटल मिला के, जितनी भी आपने, भले आपने एक वीडियो डाली हो, भले आपने सौ वीडियोस डाली हो उस पॉइंट तक, उन सब का जो टोटल वॉच टाइम है वो फोर थाउजेंड आवर्स होना चाहिए। हो सकता है सुनने में आपको बहुत ज़्यादा लग रहा हो, मगर सच्ची बात है इतना ज़्यादा होता नहीं है। जब मैंने अपना दूसरा चैनल स्टार्ट किया था तो I think तीसरी वीडियो तक मेरे वॉच आवर्स पूरे हो गए थे। और ऐसा नहीं है कि सारी वीडियोस लाख लाख बहुत मतलब मिलियंस में व्यूज़ कमा रही थी, थोड़े थोड़े व्यूज़ आते थे, बट इंटरेस्टिंग वीडियोस थी, तो बेसिकली वॉच आवर्स ऑटोमेटिकली बढ़ जाते हैं। पिछली वीडियो में मैंने आपको एंगेजमेंट की बात करी थी, तो एंगेजिंग कंटेंट जो होता है वो मैं आपको स्ट्रेस ही इसीलिए कर रहा था कि जब आप ऐसा कंटेंट बनाएंगे जो लोग देखना पसंद करते हैं तो आपके वॉच आवर्स ऑटोमेटिकली बढ़ जाएंगे। तो सबसे पहली चीज़ तो ये हो गई कि भाई जब तक आप हज़ार सब्सक्राइबर और four thousand watch hours achieve नहीं करते, यूट्यूब आपको पार्टनर प्रोग्राम की एप्लीकेशन देगा ही नहीं। जैसे ही आप ये दो चीज़ें हिट करते हैं, ऑटोमेटिकली आपके चैनल से एक एप्लीकेशन सबमिट होती है यूट्यूब के सर्वर्स के ऊपर कि भाई इस चैनल ने ये माइलस्टोन अचीव कर लिया है, अब आप इसको रिव्यू करें। आप बहुत सारे लोग सोचते हैं कि यार इसके बाद फ़ौरन से आपकी Monetization स्टार्ट हो जाएगी, ऐसा नहीं है। यूट्यूब के कुछ लोग मैनुअली आपके चैनल को फिर रिव्यू करेंगे, वो देखेंगे कि चलो यार ठीक है इसने अचीव तो कर लिया, मगर ये बना क्या रहा है, देखते तो हैं कि ये कर क्या रहा है, किस तरीके की वीडियोस बनाता है। कभी कभी वो रिजेक्ट भी हो जाता है और आपको पता चल जाता है कि भाई ठीक है आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई है, डेढ़ महीने में, दो महीने में, चार महीने में फिर से आपको अप्लाई करना पड़ेगा। जब आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती है तो थोड़े अरसे बाद यूट्यूब आपको फिर से एक रिव्यू करता है, नहीं होती तो ऑटोमेटिकली आपको एक ईमेल आती है कंग्रेचुलेशंस आप पार्टनर प्रोग्राम का हिस्सा बन चुके हैं। अच्छा, जैसे कि मैंने बताया बहुत सारे लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि इमीडिएटली जो है वो Monetization स्टार्ट हो जाएगी, ऐसा नहीं है। रिव्यू के बाद भी थोड़ा बहुत टाइम लगता है। ऐसे मेरे एक चैनल पे छः महीने लगे थे, एक चैनल पे दस महीने लगे थे। फिर मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जिनकी एक ही महीने के अंदर जो है वो एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो गई और उनका जो जितना भी प्रोसेस है Monetization का वो स्टार्ट हो गया। दूसरा जो तरीका है यूट्यूब से पैसे कमाने का वो होती है स्पॉन्सरशिप्स। इसके ऊपर अगेन हम बहुत डिटेल में आगे बात करेंगे, बट इसका जो ब्रीफ सा वर्जन है वो ये है कि जब आप अच्छा कंटेंट बना रहे होते हैं, आपके पास व्यूअरशिप आ रही होती है, आप वैल्यूएबल कंटेंट लोगों को दे रहे होते हैं, तो आपके पास कुछ कंपनीज आती हैं और बोलती हैं कि भाई ठीक है, मेरा एक प्रोडक्ट है जो आपके चैनल के साथ बड़ा मैच हो रहा है, आप इसको अपने चैनल पे प्रमोट कर दें और उसके आप इतने इतने फला फला पैसे ले लें। And when you say yes, तो that is another way you make money from YouTube. Module one हमारा होता है यहाँ पर ख़त्म। आपसे मुलाकात होगी मॉड्यूल नंबर टू में। अल्लाह हाफिज़।